झारखंड में 26 है सहायक आचार्य भर्ती परीक्षा, जिसमें class one to five intermediate स्तर और क्लास सिक्स टू एट स्नातक स्तर दोनों की परीक्षा संपन्न हो चुकी है और बस इंतजार है तो रिजल्ट का। तो चलिए इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट बात बताएंगे कि जेएसएससी ने कल जो संशोधित कैलेंडर एक बार फिर से रिलीज़ किया है, जिसमें जैसे सीजीएल एग्जाम हो या फिर उत्पाद सिपाही की परीक्षा हो या इंटरमीडिएट स्तर की जो कंप्यूटर लेवल की वैकेंसी हो, इसके बारे में सब कुछ बता दिया गया है। नगर पालिका की रिजल्ट को लेकर भी, तो सहायक आचार्य को लेकर इसमें क्या अपडेट है और इसके माध्यम से आप लोग बताएंगे कि रिजल्ट आप लोग का कब तक आने की संभावना है। देखिए, पहला पॉइंट यहाँ पे है कि सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल के लिए अभी स्टे लगा हुआ है रिजल्ट पर और जेएसएससी अपनी तरीके तरफ से पूरी कोशिश में है और सिक्स टू एट का जो Answer Key है ये भी जो है अपडेट मिल रही है कि आप लोगों को लगभग सात या दस दिन के अंदर अंदर कभी भी आप लोगों को Answer Key देखने को मिल सकता है क्लास सिक्स टू एट का, ठीक है। क्योंकि इसमें आप लोग जानते होंगे कि झारखंड में जितने भी एग्जाम हो गया है क्लास वन टू फाइव में, उनका जो Answer Key था वो प्रोविजनल Answer Key वो कंप्लीट हो आ गया था, लेकिन सिक्स टू एट का अभी तक जो है पेपर टू थ्री फोर का Answer Key आना बाकी है और इसका Answer Key आप लोगों को सात से दस दिन के अंदर अंदर देखने को मिल सकता है, इसमें बहुत ज़्यादा चांस है। तो सबसे पहले आप लोग बता देते हैं कि यहाँ पे जो कैलेंडर रिलीज़ की गई है, यदि आप झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी JTET 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए चक्षु पब्लिकेशन की तरफ से JTET के लिए संपूर्ण STUDY GUIDE आ गया है। क्लास वन टू फाइव के लिए अगर आप बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन की इस STUDY GUIDE के माध्यम से आप एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं, जिसमें आपको 2000 से भी अधिक बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे, दो सॉल्व पेपर मिलेंगे और पिछले साल का जो क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चन आंसर है वो भी आपको मिल जाएंगे। इस STUDY GUIDE की बात की जाए तो इसमें आपको सीडीपी से लेकर English, Hindi और मैथमेटिक्स के साथ साथ जीके जीएस का यहाँ पे संपूर्ण STUDY GUIDE में दिया गया है। इसमें अगर आपको दिखा देते हैं तो देखिए, झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा 2016 का जो क्वेश्चन आंसर है उसका संपूर्ण हल के साथ यहाँ पे आपको दिया गया है। साथ ही इस STUDY GUIDE में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए चैप्टर नंबर वन बाल विकास यानी सीडीपी का यहाँ पे चैप्टर दिया हुआ है और चैप्टर को बढ़िया तरीके से यहाँ पे दिया गया है और आप एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं झारखंड JTET एग्जाम के लिए। तो अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में Amazon और FLIPKART का लिंक है, आप वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। JTET 2024 के लिए चक्षु पब्लिकेशन का STUDY GUIDE के साथ साथ JTET चक्षु पब्लिकेशन का प्रैक्टिस सेट भी आप ले सकते हैं और ये दोनों आपको Amazon और FLIPKART में मिल जाएंगे। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। जिसमें झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा प्रतियोगिता परीक्षा 2023 को लेकर इंटरमीडिएट स्तर और झारखंड प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 स्नातक स्तर यानी क्लास वन टू फाइव और सिक्स टू एट, जिसका एग्जाम सीबीटी मोड यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पर लिया गया है और इसका एग्जाम जो है संपन्न हो चुकी है। रिजल्ट को लेकर यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय में दायर एसएलपी नंबर इकतालीस चौरानवे दो हज़ार चौबीस परिमल कुमार एवं अन्य बनाम झारखंड राज्य एवं अन्य में पारित होने वाले न्यायादेश के आलोक में परीक्षाफल प्रकाशन संबंधी अग्रतर कार्रवाई की जाएगी। यानी यहाँ पे जेएसएससी का साफ कहना है कि जो आप लोग का रिजल्ट होगा वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ही होगा, सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है उसके बाद ही होगी। यानी अब जो है अगली सुनवाई का डेट है तीन सितंबर और इस हिसाब से अब उम्मीद नहीं है कि अब तीन सितंबर से पहले तो रिजल्ट आना बहुत मुश्किल है, लेकिन आप लोग का Answer Key जो है सिक्स टू एट का वो आ सकता है और वन टू फाइव का भी फाइनल Answer Key कभी भी रिलीज होगा। और रिलीज होने के साथ साथ जो है सबसे इंपॉर्टेंट है अभी सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट में अगली डेट है तीन सितंबर, जो बहुत ज़रूरी है। अगर इस दिन सुनवाई फाइनल हो जाती है और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई नया यहाँ पे जजमेंट देखने को मिलता है, कोई फैसला सुनाया जाता है, तो फिर यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक बार फिर से डेट को बढ़ा दिया जाता है तो फिर इलेक्शन से पहले ये नियुक्ति होना पॉसिबल नहीं दिख रहा है, क्योंकि सितंबर में बहुत ज़्यादा चांस है कि आप लोग जो है झारखंड में इलेक्शन है और इलेक्शन होना है, इसको लेकर आचार संहिता लागू होने की बहुत ज़्यादा जो है चांस है। और ऐसे में सुप्रीम कोर्ट अगर एक बार फिर से डेट बढ़ा दिया जाता है एक महीना के लिए या क्या या फिर कुछ दिनों के लिए, तो फिर ये नियुक्ति जो है फ़िलहाल के लिए दो हज़ार चौबीस में होना पॉसिबल नहीं दिख रहा होगा। लेकिन अगर तीन सितंबर को ये सुनवाई हो जाती है और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक फाइनल जजमेंट आ जाती है, तो आप लोगों को फिर देखिएगा कि जेएसएससी जो है जल्दी जल्दी यहाँ पे रिजल्ट जारी करने की कोशिश करेंगे और आप लोगों को ज्वाइनिंग भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो ये रहा बाकी अपडेट आप लोगों को समय समय पर मिलता रहेगा। चैनल के साथ बने रहिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। इसी तरह से तमाम अपडेट मिलता रहेगा, JTET से रिलेटेड भी तमाम अपडेट आपको लोगों को देते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।